नमस्कार आप चुन रहे हैं न्यूज भ्याज़ारकन साथ जन्वरी गुरोवार खबर दिनबर में स्वागत है आपका मैं प्रिया तायल आज की मुख्य समाच्छार नितीश मंत्री मंदल विस्तार की अटकरें हुई तेज आरपी सिंग से मिले भुपेंद्र यादव मुजफरपुर में कौचिंग से लौट रही दसवी की छात्रा से हुआ गैंग रेप पांच आरोपियों में से एक ग्रफतार बिहार में स्कूल खुलते ही करोना पॉजिटिव मिले हैट मास्टर बच्चों में बड़ा संक्रमन का खत्रा जारकन के सीएम हेमन सोरन के कापले पर हमले के मामले में दो पुलीस अधिकारी हुए सस्पेंट 26 लोग हुए ग्रफतार पटना में अपने अंतिम संसकार के लिए पैसे लेने पहुँची लाश तीन घंटे की हंगामे के बाद मिले पैसे अब खबरें विस्तार से 14 जनवरी के बाद नितीश मंत्री मंडल के विस्तार से पहले आज बिहार बिजिपी के प्रभारी भुपेंदरी आदप और प्रदेश अध्यक्ष संजय जैस्वाल ने जेडियों के नई रास्च अध्यक्ष आरसीपी सिंग से मुलाकात की आरसीपी से मुलाकात करने के बाद भुपेंदरी आदप और संजय जैस्वाल खुद जनता दल यूनाइटिट के दफ्तर गए जिसके बाद भुपेंदरी आदप से जब पदरकारों ने नितिश कुमार मंत्री मंडल के विस्तार को लेकर हो रही देरी पर सवाल पूछा तो उन्होंने कहा कि सई समय पर सब कुछ हो जाएगा और मंत्री मंडल विस्तार को लेकर विजिबी का शेश नितिक नितीज कुमार के साथ चरचा करा है बिहार के मुझफरपुट जिले में कोचिंग से लौट रही एक दस्मीं कक्षा की शात्रा के साथ पाँच दरिंदों ने हत्यार के बल पर हैवानियत को अंजाम दिया है पुलीस के मुताबिक लड़की को अगवा कर उसके साथ गैंग रेप का मामला सामने आया है पुलीस ने इस घटनावे पाँच आरोपियों में से एक आरोपी को गरपतार कर लिया है पुलीस के मुताबिक तस्वीक अक्षा की छात्रा सौंबार की शाम कोचिंग से लोट रही थी तबी एक बलैरो सवार्स ने उसकी साइकल को टक कर माण के गिरा दिया इसके बाद दो यूवकों ने पीड़ता को उठा कर बलैरो में बठा लिया और हाथ पर बांथ कर एक पैट्रोल पम के जजजर कमरे में ले गए पीड़ता का कहना है कि कुछ समय के लिए जब सभी आरोपी कमरे से बाहर गए तब ये कमरे की खिड़की से कूत कर भाग गई इसके बाद ग्रामीरों ने पीड़ता को उसकी घर तक पहुचाया बिहार ने जारी कुरोना संक्रमन के बीच स्कूल को खोलने के आदिश के साथ ही एक हैट मास्टर की कुरोना पॉजिटिव पाय जाने का मामला सामने आया है ये घटना गया जिले की है जहां चाट जनवरी को स्कूल खोलने के साथ ही एक स्कूल के हैड मास्टर पॉजिटिव पाय गए है इस घटना के बाद उनका इलाज पतना के एक निची अस्पताल में चल रहा है जहां उनकी हालत चिंता जरंग बताई जा रही है हेड मास्टर की क्रोना पॉजिटिव पाय जाने के साथ ही स्कूल के अन्य कई सिख्छकों में भी संक्रमन की आशंका है इसकूल लेकर स्कूल के हेड मास्टर ने पत्र लिखकर विभाग से स्कूलों को बंद करने की अन्रोद किया है जारकन की राजधानी रांची के किशोर गंज इलाके में सौंबा शाम को मुख्यमंत्री हेमन सुरन के कापले पर हुई हमले की घटना को लेकर सुक्तेव नगर और कुत वाली पुली स्टेशन के प्रभार अधिकारियों को सस्पेंड कर दिया गया है साथ ही कापले पर हमला करने वालों को लेकर 26 आवरूपियों को जेल भेज दिया गया है इसी के साथ साथ और लोगों को हिरासत में लिया गया है और इस घटना के पीछे उनके मकसद का पता लगाने की कोशिच की जा रही है दरसल राची के ओर मांजी इलाके से एक सिर्कटी युक्ती का शब मिलने के एक दिन बाद घटना के विरोत में प्रदर्शन कर रहे लोगों ने सौंबा शाम को मुख्यमंत्री के कापलों को रोकने की कोशिच की और पत्राब भी किया पत्ना के गाउं में एक साट साल के कुवारे शक्स की मौत हो गई ये शक्स पत्ना के गाउं में अगिला रहता था जब पड़ाश्ची को शक्स की मौत का पता चला तब उसने अंतिम संसकार करने के लिए उसके घर में पैसों की तलाश की मगर उसे पूरे घर में कहीं भी पैसे नहीं मिले हालनकि उसे एक पास्बुक मिला जिससे मालूम चला कि मिले तक शक्स के बैंक में करीव एक लाख रुपे है इसके बाद पड़ोसी पूलों से सजे शब को बैंक तक ले गया और उसने बैंक से मांग की कि महेश यादव के अंतिम संसकार के लिए उनके बैंक एकाउंट से पैसे जारी किये जाए गाउवाले चाहते थे ही महेश यादव के एकाउंट से कम से कम 20,000 रुपे निकाल दिये जाए शब करीब 3 गंटों तक पड़ा रहा क्योंकि करीब 3 गंटों तक पैसों को लेकर ग्रदी जारी रहा जिसके बाद ग्रामिनों को CRS 5 से करीब 10,000 रुपे दिये गए आज इतना ही अगली मुलाकात होगी कल नमस्कार झाल उसके बादी मुलाकात है और भैइक बाल k wyn sein